शांती प्राप्त करने के लिए क्या करें? देरगायू होने के लिए क्या करना चाहिए? आपसी संबंधों को मजबूत करने के लिए क्या करना चाहिए? आएए जानते हैं इन सभी सवालों के जवाब पति की लंबी उम्र की कामना के लिए रखा जाने वाला करवा चौथ वरत चंद्रमा को अर्गे देने के बाद ही समाप्त होता है लेकिन क्या कभी आपने ये जानने की कोशिश की कि आखिर करवा चौथ में चंद्रमा की पूजा क्यों होती है चान्दोग्योप निशत के मुताबिक चंद्रमा पुरुष रुपी ब्रह्मा का रूप है जिसकी उपासना करने से मनुष्य के सारे पाप नश्ठ हो जाते हैं चंद्रमा को लंबी आयू का वर्दान मिला है जिसके पास रूप, शीतलता, प्रेम और प्रसिद्धी है इसलिए सुहागन स्त्रिया चंद्रमा की पूजा करती हैं जिससे की ये सारे गुण उनके पती में भी आ जाएं चंद्रमा शांती प्रदान करता है और मानसिक शांती से संबंद मजबूत होते हैं चंद्रमा शिवजी की जटा का गहना है इसलिए दीरगायू का भी प्रतीक है